अस्सलाम वालेकुम learners, welcome to our ring theory course. और आज के लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं Zero divisors. Zero divisors का जो टॉपिक है ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और इसके अलावा नेक्स्ट हमने इंटीग्रल डोमेन का टॉपिक पढ़ना है, उसके थ्योरम्स करने हैं, तो वहाँ पे भी हर जगह ये ज़ीरो डिवाइज़र का कॉन्सेप्ट यूज़ होने वाला है। तो आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि ज़ीरो डिवाइज़र क्या है, इसकी examples क्या हैं, एग्जाम में इस पे बेस्ड किस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है और फिर उस क्वेश्चन को हमने सॉल्व कैसे करना है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर ज़ीरो डिवाइज़र की डेफिनेशन से। डेफिनेशन क्या है इसकी, वो कह रहे हैं कि let R be a ring, R हमारे पास कोई रिंग है, if A and B are non zero elements of R, उस आर में से हम कोई दो नॉन ज़ीरो एलिमेंट्स ले रहे हैं A and B such that A B is equal to zero. किस तरह से कि ए बी का प्रोडक्ट ज़ीरो है, ठीक है, then A and B are called zero divisors of R, तब ए और बी ज़ीरो, zero divisors कहलाएंगे आर के। दोबारा से डेफिनेशन को समझिए, वो क्या कह रहा है कि आर कोई रिंग है, आर में से हमने A B non zero elements लेने हैं। किस तरह के एलिमेंट लेने हैं, नॉन ज़ीरो एलिमेंट्स लेने हैं, लेकिन उनका प्रोडक्ट क्या आना चाहिए, वो ज़ीरो आना चाहिए। ठीक है, अगर ऐसा होता है देन वो ए और बी क्या कहलाएंगे, आर के Zero divisors कहलाएंगे। अब ज़रा इसकी एग्जांपल के लिए थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालिए, तो ऐसा कौन सा रिंग है कि हम उसे देखिए, सेट ऑफ इंटीजर्स है, सेट ऑफ रियल नंबर है, ये रिंग्स है ना, तो क्या हम इनमें से कोई दो नॉन ज़ीरो एलिमेंट ऐसे ढू-, निकाल सकते हैं कि जिनका प्रोडक्ट लें तो वो ज़ीरो आए? नहीं, ऐसे कोई भी दो नंबर्स हमें नहीं मिलेंगे कि जिनका वो दो नॉन ज़ीरो नंबर उठाएं और उनका प्रोडक्ट इक्वल ज़ीरो मिल जाए। पूरे रियल नंबर्स उठा के देख लें, पूरे इंटीजर्स उठा के देख लें, आपको ऐसा कोई नंबर नहीं मिलेगा। तो भाई फिर ये ज़ीरो डिवाइज़र का यूज़ कहाँ है, इसकी examples क्या है? तो इसकी examples में हमारे पास जो यूजली यूज़ होते हैं वो मैट्रिसेस आते हैं और मोडुलो क्लासेस आती हैं। मैट्रिसेस हमें पता है कि एन क्रॉस एन के जो मैट्रिक्स होते हैं वो हमारे पास रिंग बनाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम इसकी examples मिल सकती हैं हमें, और मोडुलो क्लासेस में हमें इसकी एग्जांपल जेड एन जो सेट्स हैं उनमें हमें इनकी examples मिल सकती हैं। तो देखिए, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं एक, अ, दो मैट्रिक्स ले लेती हूँ, एन क्रॉस एन के, अ, सॉरी टू क्रॉस टू का मैंने मैट्रिक्स लिया, एक ये वाला लिया one zero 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 one zero, दोनों नॉन ज़ीरो हैं। ठीक है, और इन दोनों का अगर प्रोडक्ट लें तो वो क्या आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है। आप इसे मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं, इसका प्रोडक्ट क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। तो ये हमारे पास एग्जाम्पल है ज़ीरो डिवाइज़र की कि हमने दो नॉन ज़ीरो एलिमेंट लिए और उनका प्रोडक्ट देखा तो वो क्या आया, वो ज़ीरो आ गया।
ओके, नेक्स्ट एग्जांपल है हमारे पास जी सिक्स। इससे रिलेटेड यूजली क्वेश्चन आ जाता है, Zero divisor फाइंड करें जी सिक्स के, जी ट्वेल्व के, जी ट्वेंटी फोर के या सो ऑन, कोई भी हमारे पास आ सकता है, ठीक है। तो वो हमने कैसे करना है, तो यहाँ पर देखिए उन्होंने जी सिक्स के Zero divisor फाइंड करने के लिए कहा है। तो अगर हम जी सिक्स के Zero divisor फाइंड करेंगे तो हमने देखना है यहाँ से कोई दो नॉन ज़ीरो एलिमेंट लें, उनका प्रोडक्ट क्या है ज़ीरो, उनका प्रोडक्ट अगर ज़ीरो आता है तो वो इसके Zero divisor होंगे। तो यहाँ पर देखिए अगर वन और टू को लेंगे, one multiply by two under modulo six हमारे पास क्या आएगा, टू ही आएगा। और अगर टू और थ्री को लें, two multiply by three under modulo six, ये हमारे पास क्या आएगा, सिक्स आता है ना। लेकिन क्योंकि ये मोडुलो क्लासेस है तो यहाँ पे हमें पता है मल्टीप्लिकेशन किस तरह से होती है कि हम दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं, अगर तो उनका प्रोडक्ट इस नंबर से एम से छोटा आए, ये जो एम यहाँ पर हमारा क्या है सिक्स है, अगर इससे छोटा आए तो वही उसका आंसर होता है। लेकिन अगर उसके इक्वल या उससे बड़ा कोई नंबर आ रहा हो दो नंबर का प्रोडक्ट, तो फिर हम उसे डिवाइड करते हैं इस नंबर पे और जो हमारे पास रिमाइंडर बचता है वो आंसर होता है। तो यहाँ पर देखिए टू को थ्री से मल्टीप्लाई किया सिक्स आया, तो सिक्स ही हमारा ये एन की यहाँ पे एम की वैल्यू सिक्स है। तो पहले तो इसे सिक्स पे डिवाइड करेंगे, तो सिक्स को सिक्स पे डिवाइड करेंगे तो पूरा पूरा डिवाइड हो जाता है, रिमाइंडर क्या बचता है ज़ीरो। तो ये जो रिमाइंडर are है ये इनके प्रोडक्ट का आंसर होगा, तो वो क्या आया ज़ीरो। तो यहाँ पर देखिए इसका मतलब टू और थ्री क्या है जी सिक्स के Zero divisors हैं, क्योंकि इन दोनों दो नॉन ज़ीरो नंबर्स हमने लिए और इनको हमने मल्टीप्लाई किया तो इनका प्रोडक्ट क्या मिला ज़ीरो मिल गया। तो ये इसके Zero divisors हैं। अब इसके अलावा और भी इसके Zero divisors क्या मिल सकते हैं, तो देखिए थ्री और फोर को अगर मल्टीप्लाई करते हैं, three under modulo six multiply by four, तो ये क्या आएगा थ्री फोर हमारे पास कितना होता है बारह होता है। तो बारह देखिए छः से बड़ा है तो पहले इसे डिवाइड करेंगे हम, ठीक है, बारह को छः पे डिवाइड करेंगे तो हमारे पास रिमाइंडर क्या बचता है ज़ीरो बचता है। तो इन इसका आंसर क्या आया ज़ीरो। तो इसका मतलब ये भी हमने दो नॉन ज़ीरो नंबर्स लिए और उनका प्रोडक्ट क्या आ गया हमारे पास ज़ीरो, तो ये इसके हमारे पास Zero divisors हैं। अब इनके अलावा और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है कि कोई दो और नंबर्स हम लें उनको मल्टीप्लाई करें तो वो हमें इसके आंसर उनका क्या मिले ज़ीरो। तो इसका मतलब कहाँ कौन से नंबर्स हैं जो हमें ज़ीरो दे रहे हैं आंसर, वो क्या था two three and four, two three and four. तो ये हमारे पास इसके Zero divisors होंगे जी सिक्स के, ठीक है, जी सिक्स के Zero divisors ये हैं हमारे पास। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि अगर एग्ज़ाम में हमसे पूछ लिया जाए कि जी ट्वेल्व के लिखें या जी ट्वेंटी फोर के आप Zero divisors लिखें या कोई हायर ऑर्डर हमें मिल जाता है अगर, देन हम क्या करेंगे। यहाँ पे भी देखिए हमने मल्टीप्लाई करके देखा तो अब यहाँ पे जी ट्वेंटी फोर की जैसे बात करें तो इसमें तो इतने ज़्यादा नंबर्स आ रहे हैं ना, इसमें ट्वेंटी फोर हमारे पास इसमें नंबर्स होंगे इस सेट में, तो उन ट्वेंटी फोर को हम कैसे वहाँ से निकालेंगे कि कौन कौन से जो हमारे पास नंबर्स हैं उनको मल्टीप्लाई करने से ज़ीरो मिल रहा है। तो इसके लिए हमारे पास Short trick method है। वो Short trick क्या है, वो हमारे पास ये है कि अगर कोई भी हमारे पास Zn आ जाता है, मतलब Z की एन की कोई भी वैल्यू हो, Z12 कह दे, Z14, forty nine, whatever, ठीक है, तो इसके Zero divisor फाइंड करने के लिए हमारे पास एक सिंपल short trick method है। वो ये कहता है कि अगर Zn के Zero divisors आपने निकालने हैं तो वो वो वाले एलिमेंट्स होंगे that are not relatively prime with n। जो n की वैल्यू है उसके साथ जो नंबर रिलेटिवली प्राइम नहीं होंगे वो हमारे Zero divisors होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ आप नोटिस कीजिए, रिलेटिवली प्राइम की टर्म, ये आपको पता होना चाहिए इसका क्या मतलब है। तो यहाँ पर देखिए रिलेटिवली प्राइम वो नंबर्स होते हैं जिनका जीसीडी इक्वल वन होता है। जैसे देखिए हमारे पास प्राइम नंबर्स का तो पता है ना आपको, two three five seven so on, ये हमारे पास प्राइम नंबर्स हैं। लेकिन देखिए यहाँ पर जो फोर है, फोर की बात करें तो फोर प्राइम नंबर नहीं है, लेकिन अगर फोर और थ्री को रिलेटिवली हम चेक करें तो ये दोनों प्राइम नंबर्स हैं, क्योंकि इनका जीसीडी क्या आता है, वन आता है, ठीक है। इनका कॉमन डिवाइज़र जो है वन के अलावा कोई नहीं, तो वो नंबर्स रिलेटिवली प्राइम होते हैं जिनका जीसीडी वन आता है, जिनका ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र सिर्फ और सिर्फ वन होता है। तो हम क्या करेंगे, अगर हमें कोई ग्रेटर नंबर, बड़ा नंबर मिल जाता है, जैसे जी फोर्टी नाइन के अगर Zero divisors फाइंड करने के लिए कह, कह देता है, तो हम क्या करेंगे, हम सिर्फ उसमें वो वाले नंबर्स उठाएंगे उसके Zero divisors के लिए जो कि इसके साथ फोर्टी नाइन के साथ रिलेटिवली प्राइम नहीं होंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैंने एक एग्जांपल ली है और Z12 की एग्जांपल मैंने ली है। Z12 के हमने Zero divisors फाइंड करने, तो अब हम इस short trick method से इन्हें फाइंड करेंगे। तो हमें पता है कि हमने वो वाले नंबर्स लेने हैं जो 12 के साथ रिलेटिवली प्राइम नहीं है। तो हम ऐसा करते हैं, जो पहले तो वो देख लेते हैं जो रिलेटिवली प्राइम है उन्हें क्रॉस कर देते हैं, बाकी जो नंबर्स बचेंगे डेफिनेटली वो हमारे Zero divisor होंगे, क्योंकि वो नॉट रिलेटिवली प्राइम होंगे इसके साथ। तो कौन कौन से नंबर हैं जिनका 12 के साथ जीसीडी वन नहीं है? एक तो वन आएगा, ठीक है, न, ठीक है, अ, वन है, सॉरी, जिनका मैं कह, उल्ट कह रही हूँ, तो हम वो ले रहे हैं ना जो रिलेटिवली प्राइम है, तो वन और ट्वेल्व का जीसीडी क्या आएगा, वन आएगा, तो ये रिलेटिवली प्राइम है इसके साथ। इसके अलावा देखिए थ्री नहीं है, फोर भी नहीं है, फाइव इसके साथ रिलेटिवली प्राइम है, ठीक है, सेवन रिलेटिवली प्राइम है, एट भी नहीं है, नाइन भी नहीं है, इलेवन रिलेटिवली प्राइम है। तो इन चार नंबर्स को निकाल के उसने कहा है कि नॉट रिलेटिवली प्राइम जो है वो आपके Zero divisor हैं। तो ये चार थे जो रिलेटिवली प्राइम थे, तो इनके अलावा बाकी जितने नंबर्स हमारे पास बचे वो सारे क्या होंगे, इसके Zero divisors होंगे, क्योंकि बाकी जितने भी नंबर्स हैं उनको ट्वेल्व के साथ अगर आप चेक करेंगे तो उनका जीसीडी वन नहीं आएगा, उनमें कोई ना कोई ग्रे-, अ, उनका कॉमन डिवाइजर और भी हमें मिलेगा। तो ये हमारा आज का लेक्चर था, आई होप आपको समझ आया होगा। कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.